सभी को नमस्कार। पथिक कविता में कवि दुनिया के दुखों से विरक्त है और वह प्रकृति के सौंदर्य से मुग्ध होकर के वहीं रह जाना चाहता है। यानी कि यह कविता प्रकृति प्रेम पर आधारित है। प्रकृति क्या होता है? नेचर को हम प्रकृति कहते हैं। हमारे आसपास की प्रकृति का सुंदर चित्रण यहाँ पर कवि ने किया है। कवि बादलों के नृत्य को बताता है, यानी बादल नृत्य कर रहे हैं, तो यहाँ पर उसने मानवीयकरण अलंकार का प्रयोग किया है। कवि कहता है कि आकाश में सूर्य के सामने बादलों का समूह हर क्षण नए रूप बना करके निराले रंग में नाचता हुआ सा दिखाई दे रहा है। प्रतीत होना होता है, नाचता हुआ सा लग रहा है। नीचे नीला समुद्र है तथा ऊपर मन को हरने वाला नीला आकाश है। ऐसे में पथिक का मन चाहता है कि वह मेघ पर बैठकर इन दोनों के बीच में विचरण करे या रहे, बादलों पर बैठ करके वहाँ विचरण करे। पथिक कहता है कि उसके सामने समुद्र गर्जना कर रहा है, यानी कि तेज आवाज में गर्जना हो रही है, और मलय पर्वत यानी कि मलय पर्वत जो है वहाँ से सुगंधित हवाएं बह रही हैं और अपने प्रिय को संबोधित यहाँ पर करता है और कहता है कि इन दृश्यों से मेरे मन में उत्साह का संचार हो रहा है, मैं उत्साहित हो रहा हूँ। मैं भी चाहता हूँ कि लहरों पर बैठकर समुद्र के इस विशालकाय घर के कोने-कोने को देखूं। वह चाहता है कि समुद्र की लहरों पर बैठ जाए और पूरे संसार के हर कोने को देखे। यहाँ पर हम देखें तो अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है और कोने-कोने की बात करें तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, क्योंकि कै का यहाँ पर रिपीटिशन हुआ है और साथ ही कविता में संबोधन शैली है। कवि यहाँ पर सूर्योदय का वर्णन भी करता है। समुद्र की सतह से सूर्य का बिंब अधूरा निकल रहा है, अर्थात आधा ही सूर्य दिखाई दे रहा है और आधा सूर्य समुद्र के भीतर दिख रहा है। तब कहता है कि ऐसा लगता है मानो लक्ष्मी देवी के स्वर्ण मंदिर का चमकता हुआ कंगूरा हो। ऐसा दिख रहा है जैसे मंदिर के ऊपर का गुंबद होता है वैसा उसको दिखाई दे रहा है। पथिक को लगता है कि समुद्र ने अपनी पुण्य भूमि पर लक्ष्मी की सवारी लाने के लिए सोने की सड़क बनाई हो, यानी कि अब वो कल्पना कर रहा है, सोने की सड़क की कल्पना की जा रही है जिस पर लक्ष्मी आएंगी और ऐसा वो कह रहा है कि समुद्र ने ये रोड बनाई है, ये सड़क बनाई है।
सुबह सूर्य का प्रकाश समुद्र तल पर सुनहरी सड़क का दृश्य प्रस्तुत करता है। यानी कि जब हम समुद्र पर देखें, जब सूरज की किरणें आती हैं तो वह कैसी दिखाई देती है? एक सड़क की तरह की दिखाई रहती है। समुद्र भय रहित मजबूत है और गंभीर है और गरज भी रहा है, यानी तेज आवाज़ वहाँ से आ रही हैं, वहाँ पर लहरें आ रही हैं एक के बाद एक, जो बहुत ही सुंदर हैं। तब वह अपनी प्रिया को कहता है कि हे प्रेममयी मंगलकारी प्रिया, तुम अपने हृदय के इस सौंदर्य का अनुभव करो और बताओ कि यहाँ जो सुख मिल रहा है, क्या उससे अधिक सुख कहीं मिल सकता है? यानी कि इस सौंदर्य का कोई मुकाबला नहीं है। यहाँ पर सूर्योदय का अद्भुत वर्णन हम देख सकते हैं और कवि प्रकृति सौंदर्य और प्रिया प्रेम में प्रकृति को ज़्यादा सुंदर मानता है। अनुप्रास अलंकार है और प्रश्न अलंकार है, यानी कि प्रश्न पूछा जा रहा है यहाँ पर प्रेयसी से। फिर पथिक बताता है कि जब आधी रात को गहरा अंधकार सारे संसार को ढक लेता है और आकाश की छत पर तारे बिखेर देता है, अर्थात आकाश में तारे छा जाते हैं, तारे चमकने लगते हैं, उस समय मुस्कुराते हुए मुख से संसार का स्वामी यानी कि ईश्वर गॉड जो है धीमी गति से आता है और समुद्र तट पर खड़ा होकर के आकाश गंगा के मनमोहक गीत गाता है। कैसे गीत गाता है? मनमोहक यानी मन को मोहने वाले गीत गाता है। संसार के स्वामी के इस कार्य पर मुग्ध होकर आकाश में चांद हंसने लगता है। चांद हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है और उस टाइम पर प्रकृति भी प्रेम से मुग्ध हो जाती है, प्रसन्न हो जाती है, खुश हो जाती है। वृक्ष अपने पत्तों और फूलों से शरीर को सजा लेते हैं। पक्षी भी खुशी को संभाल नहीं पाते हैं और मुग्ध होकर के चहचहाने लगते हैं। फूल भी सुख की आनंद युक्त सांस लेकर के महकने लगते हैं। यहाँ पर आप देखो कि प्रकृति का चित्रण जो हुआ है उसमें हर वस्तु का मानवीयकरण किया गया है और साथ ही कल्पना शक्ति यहाँ पर हम देखें तो कवि की अद्भुत है। उसने हर चीज़ में दूसरे से उसकी तुलना करने के लिए मानवीयकरण किया है। अनुप्रास अलंकार है, प्रसाद गुण है।
कवि प्रकृति के सौंदर्य से अभिभूत है, यानी बहुत ज़्यादा खुश है और कहता है कि प्रकृति की प्रेम लीला से वन, उपवन, पहाड़, समुद्र, वनस्पतियाँ, बादल आदि सभी बरसने लगते हैं और वह भावुक भी हो जाता है, उसकी आँखों से आंसू आने लगते हैं। तब वह अपनी प्रेमिका से कहता है कि समुद्र की लहरों, किनारों, तिनकों, पेड़ और पहाड़, आकाश है, किरण, बादल, इन सब पर लिखी गई कहानी को पढ़ो, यह बहुत प्यारी है। यानी कि प्रकृति की कहानी को पढ़ने के लिए कहता है और कहता है कि तुम जब ये पढ़ोगे तो तुम्हें बहुत अच्छी लगेगी, क्योंकि प्रकृति सौंदर्य की यह प्रेम कहानी बहुत मधुर है, मनोहर है और पवित्र भी है। पथिक चाहता है कि वह इस प्रेम कहानी का एक अक्षर बन जाए और विश्व की वाणी बने। यहाँ सदा आनंद प्रवाहित होता है, पवित्रता है तथा सुख देने वाली शांति है। यहाँ प्रेम का राज्य छाया रहता है जो बहुत सुंदर दिखाई देता है। प्रकृति का फिर से मानवीयकरण है और अनुप्रास अलंकार है। उसके बाद कवि क्या कहता है? उसके बाद कवि अगर बात करें तो यहाँ सारी कविता में सिर्फ और सिर्फ मानवीयकरण क्रियाकलाप को दिखाता है और अपनी छोटे छोटे शब्द जो हैं उनसे कविता का अर्थ मनमोहक बना देता है। यहाँ पर नयन, नीर, तट, तृण आदि जो शब्द प्रयोग किए हैं, विश्व, विमोहनहारी आदि सब में संगीतात्मकता है, यानी कि इसे गाया जा सकता है। संबोधन शैली का प्रयोग भी किया गया है। और इसी तरह से कवि चाहता है कि नील गगन में बैठकर घूमूं और सारे संसार का, सागर का कोना कोना देख लूं।